Respiratory System के हिस्से Parts of Respiratory System Respiratory System के हिस्से Parts of Respiratory System हमारे Respiratory System में नाक और हलक, सांस की नाली यानि ट्रेकिया, तनफस के उजलाद और फेप्षे शामिल हैं क्या आप अपने किताब में से देखर बता सकते हैं कि कौन से ओर्गन सांस और खुराक की नाली को अलग करते हैं? जी हाँ बच्चों, ये एपिग लोटस है हमारे हलक में दो नालिया होती हैं, एक खुराक के लिए और दूसरी सांस के लिए ये एपिग लोटस ही है जो चीजों को सही रास्ते पर नीचे जाने की इजाज़त देता है जब हम कोई चीज खाते या पीते हैं, तो एपिग लोटस सांस की नाली को ढाब देता है कर दो चीजों में दोचिता है आईए किताब से मुदालिया करते हैं आईए रस्पारेट्वी सिस्टेम के हिस्सों को समझने के लिए एक एनिमेटिड वीडियो देखते हैं यहाँ गॉल ब्लेडर मुचूद है और यहाँ यह खत्म हो गया मेरा मतलब हमारा गॉल मुकमल हो गया है नर्ब इस पार्ट के बारे में क्या ख्याल है यह क्या है फिफ्ट एन्यूल बॉडि लंग रेस जो लोग फर्स्ट आएंगे वो इनाम जीत पाएंगे सर्प्राइज क्लोरी हम दोनों के लिए सर्प्राइज है अगर टाइम होने वाला है तो रेस तस मिनट में शुरू हो जाएगी हमें जल्दी से भाग जाना चाहिए नर्ब रेस के लिए हमेशा रेडी रहता है ग्लोरी भी हम एन टाइम पर पहुँच गए हैं वो बस शुरू करने वाला है किड्नीज हमेशा लीड में रहती हैं और आईबॉल्स सालों से पीछे रहते हैं हम लंग्स के पास हैं और मरने वाली हालत में हैं हाँ रेसिंग, वरकिंग और ब्रीधिंग मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रही है तुम इसलिए सांस मुश्किल से ले रही हो क्योंके तुम्हारी बॉड़ी को मजीद ऑक्सीजन की जरूरत है ऑक्सीजन जो हवा में मौजूद है जिसे सांस लेते हैं तुम मुश्किल से सांस लेती हो तुम्हारे लंग्स को मजीद ऑक्सीजन की जरूरत होती है और तुम्हारा दिल पूरी बॉड़ी से ऑक्सीजन हासल करने के लिए तेजी से धड़ता है चलो, वहाँ चलते हैं क्या हम जा रहे हैं? अफकोर्स, हम रेस्पिरेटरी सिस्टम खास तोर पर लंग्स में जा रहे हैं आँ, ये कितनी बुरी जगा है, यहां हर जगा बूगल्स हैं गलोरी, चलो, यहां से चलते हैं जब आप इन्हेल करते हैं, तो हवा आपके नाक में आती है और फिर विंड पाइब के जरीए गुज़ती है जिससे ट्रेकिया भी कहते हैं ट्रेकिया के एंड पर दो ट्यूब्स होती है, जिनने ब्रॉंकाई कहते हैं उन्हें सांस लेने के लिए दो बड़े ओर्गंस की जरूरत होती है जिने लंग्स कहते हैं एक ब्रॉंकस बाइं फेपड़े की तरफ जाता है और दूसरा दाइं तरफ लंग्स आपके चेस्ट मसल के जरीए हवा अंदर लेकर जाते हैं और एक डॉम की शकल का डायाफराम जो के लंग्स में होता है जैसे आप सांस अंदर लेकर जाते हैं तो आपका डायाफ्रांप सुकरता है और फ्लैट हो जाता है जिससे ये नीचे आजाता है लहाजा आपके लंग्स हवा के भर जाने पर मजीद फैल जाते है ओ, यानि जब आप एक्जेल करते हैं तो हर चीज रिवर्स होती है और हवा अंदर जाने की बजाए बाहे निकलाती है बिल्कुल, चलो, हम यहाँ चलते है नर्ब, यह लंग है, यह भी एक दूसरा सेट अप है लंग्स में टनो चोटी चोटी ट्यूब्स होती हैं जिन्हें ब्रॉंक्योल्स कहते हैं जो के बाल की मुटाई के बराबर होती हैं और उनका एंड का सिरा उनसे अगले सिरे पर वाके होता है अब हम यहाँ आ गए है नर्ब, हम कहाँ आ गए हैं? अलवलाई जो के जादूई दुनिया है यह वो जगा है जहां मैजिक होता है जो आक्सिजन हम हवा से लेते हैं वो खोन में जजब हो जाती है अलवलाई और हवा के चोटे चोटे सेक्स हर ब्रॉंक्योल में तकसीम हो जाते हैं और लंग्स तक्रीबन 600 मिलियन अलोविलाई होती हैं हर एक मैश की तरह की कवरिंग होती है और बहुत चोटी ब्लड वैसल्स होती हैं जिने कैपलरीज कहते हैं अक्सिजन खून में अलोविलाई के जरीए चोटी कैपलरीज में जाती है जो के उनके गिर्द मौजूद होती है हा हा बिलकुल अब हम रेस लगाते हैं लेकिन जाने से पहले मैं एक्जेलिंग का प्रॉसेस बताऊंगा जब आप सांस लेने की बजाए सांस बाहर निकालते हैं तो बहुत एहम गैस जो हवा में होती है वो ऑक्सिजन है हर बॉड़ी सेल को आक्सिजन की जरूरत होती है जो लंग्स में मौजूद होती है आपकी बॉड़ी हवा से आक्सिजन लेती है और इससे बलड स्ट्रीम में भेज देती है जब आपका दिल पंप करता है तो आक्सिजन से भर पूर खोन पूरे जिसम में जाता है फिर प्रोसेस उसके उलट होता है सांस बाहर निकालने के दुरान आपकी बॉड़ी CO2 गैस खारज करती है जो के वेस्ट है जिसकी बॉड़ी को जरूरत नहीं होती CO2 बलड स्ट्रीम के जरीए लंग्स में जाती है और फिर बॉड़ी से बाहर निकाल दी जाती है नर्ब हम रेस में बहुत पीछे रह गए हैं परिशान मत हो अब हम तेज तेज भागते हैं हाँ हम भाग रहे हैं हम जीतने वाले हैं हम जीतने वाले हैं यहू हमने जीत लिया कराउड हमारे सामने है लेकिन हर कोई इतना खामोश क्यूं है नर्ब हम 45 मिनट पहले ही रेस चीच चुके हैं ओ आए किताब से मुदाल्या करते हैं ट्रेकिया या सांस की नाली ट्रेकिया हवा लेरिंक से गुजर कर ट्रेकिया यानि सांस की नाली में चली जाती है हमारी सांस की नाली सी शकल की काटिलेज की हलकों से बनी होती है ये हलके यानि रिंग्स हमारी सांस की नाली को खुला रखते हैं ट्रेकिया में मुझूद म्यूकस और नन्ने मुन्ने बाल भी हवा को साफ करते हैं ब्रोंकाई और फेपडे ब्रोंकाई एंड लंक्स ट्रेकिया दो शाखों में तक्सीम हो जाता है जो ब्रोंकाई वाहिद ब्रोंकस कहलाती है ब्रोंकाई हवा को फेप्डों में ले जाते हैं हमारे फेप्डे रेस्पारेटरी सिस्टम के एहम तरीन आर्गन्स हैं हर फेप्टे में ब्रॉंकस मजीद छोटी नालियों में तक्सीम होता है, जो ब्रॉंकियूल के सिरे पर ननी मुनी हवाई थैलियां मुझूद होती हैं, जो अल्वियूलाई कहलाती हैं. अल्वियूलाई को खून की कैपलरीज यानि बलड कैपलरीज ने घेरा होता है. जब हम सांस अंदर खेंचते हैं, तो हवा फेप में दाखिल होती और फिर अल्वियूलाई में पहुंच जाती है. हवा की अक्सीजन अल्वियूलाई की दिवारों से गुजर कर कैपलरीज में जाती हैं, खून के सुर्ख सेल्स इस अक्सीजन को हमारे जिसम के हर सेल तक पहुँचा देते हैं. हमारे जिसम के सेल्स ऑक्सीजन और खुराक इस्तेमाल करके एनरजी और कारबंडायोकसाइड पैदा करते हैं. खून कारबंडायोकसाइड को फेपरों में वापिस लाता है. जब हम सांस खारिज करते हैं तो कार्बन डायक्साइड हमारे जिसम से वाहर निकल जाती है क्या बता सकते हैं कि हम कैसे सांस लेते हैं? हमारे फेपरों में मसल्स नहीं होते सांस लेने के अमल के दोरान दो किसम के उजलात काम करते हैं जो कि पसलियों के Intercostal Muscles, Intercostal Muscles of Rives और गुंबद नमाड डायाफ्राम हैं सांस लенे का अमल दो मरहल में मकमल होता है नंबर एक सांस अंदर खेंच나 यानि इन्हेलिंग जब Intercostal Muscles हमारी पसलियों को बाहर की जानब खेंचते हैं और डायाफ्राम सुकरता यानि कॉंट्रैक्ट होता है तो हवा फेप्रों में दाखिल होती है। इसे सांस अंदर खेंचना कहते हैं। नमबर टू, सांस खारिज करना यानि एक्सेलिंग। जब इंटरकोस्टल मसल्स और डायाफ्राम ठीले पड़ते यानि रिलाक्स होते हैं तो हवा फेप्रों से बाहर निकलती है। इसे सांस खारिज करना कहते हैं। जरा सोचिए, धौर लगाने के बाद हमें लंबे-लंबे सांस लेने का क्यों कहा जाता है। दौर लगाने की वज़ा से जिसम में ज्यादा कार्बन डायकसाइड हो जाती है। इस वज़ा से हमें लंबे और तेज सांस लेने का कहा जाता है। ताकि जिसम में अक्सिजिन लेवल नॉर्मल हो जाए। आए रिस्पारेट्री सिस्टम को लेबल करने के लिए ये एक्टिविटी करते हैं। वज़ा दोटी करते हैं। ताकि जिसम में अक्सिजिन लेभी करते हैं। ये तो जिसम में आए रिसम में लेभी करते हैं। झाल झाल बच्चों अगली बार जिब अब खेलेंगे तो अपने सांस लेने के अबल पर जरा गौड कीजिएगा उमीद करती हूँ आज का लेक्चिर आपको समझ आ गया होगा आपसे अगले टॉपिक में मिलते हैं तब तक के लिए अल्ला हाफिस